मुंबई समेथ पूरे महराष्ट को आज हजारो करोड की सौगात मिलने जा रही है लेकिन इन में सबसे खास बात ये है कि मुंबई का अटल सेतू ये शांदार पुल इंजिनरिंग का कमाल का नमूना माना जा रहा है। आपको बताते हैं क्या है इसकी खासियत देखे इस मुंबई में सफर के लिए अप सिंगापूर जैसी सुविधा मिलने जा रही है। ये मुंबई ट्रांस हर्बर लिंक है जिसके जरिये शिवडी और दक्षिर मुंबई से नहावा, शेवा और नवी मुंबई तक के इलाकों में घंटों का सफर मिनुटों में पूरा हो अठल सितु नाम का ये पूल मुंबई और आसपास के इलाकों के लिए नई लाइफ लैन है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज इसका उत्खाटन करेंगे। पूल दो मायनों में काफी महत्तपून है। एक और ये देश का सबसे लंबा पूल है तो साथी देश में समुद्र पर बना सबसे लंबा पूल भी है। इसके निर्मान पर 17,840 करोड रुपे के लागत आई है। में इसमें काम की गई है। इसमें कई टेक्नोलोजी ऐसी इस्तिमाल हुई है जो पहली बार भारत में इस्तिमाल हुआ है। ये मोदी ने दिसमबर 2016 में इस पूल की आधार शिला रखी थी। तकरीबन 6 साल में ये शांदार पूल बनकर तयार हो चुका है। खास बात ये है कि ये पूल हाई टेक्स सुवधाओं से लेस है। इस पर ओपन रोड टोलिंग सिस्टम है। यानि टोल चुकाने के लिए किसी गाड़ी को रुपना नहीं पड़ेगा। इसमें बहुत शक्तिशाली स्कैनर लगे है। इस पूल पर इंटेलिजन्स ट्रैफिक मेनेजमेंट सिस्टम लगाया गया है। इस पर 400 कैमरे लगे हैं जिनमें 190 थर्मल कैमरे हैं। लेहाजा धुंद कोहरे के कारण विजिबिलिटी कम होने पर भी यहां से गुजर रही ग इस पूल पर सभी जरूरी इंतजाम किये गए हैं। इस पूल के निर्मान से खास्तोर से उन लोगों को फायदा होगा जिनके इलाकों में अभी तक मुंबई की लोकल ट्रेंस देवा नहीं हैं। यहादा माना जा रहा है कि रोजाना लगभग 70,000 से जादा गाडियां इस गुजरेंगे। आपको बता दें कि इस पूल से सफर में कितनी आसानी होने जा रही हैं। ब्रिज जो है ये साउथ मुंबई, नौर्दन का मुंबई, वेस्टरन सबब्स और उस तरफ पे शिवाजी नगर याने उलवे और नभी मुंबई, आगे जासई और आगे चिल्ले, नैशनल हाईवे और आगे बंबेपूना एक्स्ट्रस भी, यहाँ तक के तो कनेक्ट कर करने की इसमें पूरी प्लैनिंग है, बाद में जब मल्टी मोडल कॉरिड़र बनेगा, तो मल्टी मोडल कॉरिड़र से भी एक जाइन हो जाएगा यह भी बता दें कि PM का आज का महराश्ट्र दौरा बेहत खास है, वे आज महराश्ट्र को 30,500 करोड रुपए से ज़्यादा की विकास परियोजनाओं की सौगात देंगे वे मुंबई में PM Eastern Freeway के Orange Gate से Marine Drive को जोडने वाली Underground Road Tunnel का भी शिलान्यास करेंगे साथ ही वे जेम्स और जूलरी के कारुबार को बढ़ावा देने के लिए सीप सेज में भारत रतनम और New Enterprises and Service Towers का भी शुभारंब करेंगे PM महराश्ट्र में रेलवे और पीने के पानी के कई परियोजनाओं की भी शुरुवात करेंगे वे राज्जी में महला साशक्तिकरण के लिए नमो महला साशक्तिकरण अभ्यान भी लॉंच करेंगे मुंबई से मुस्तफा शेक के साथ ब्योरा रिपोर्ट गुड निउस टुडे